हेलो दोस्तों, मेरा नाम है विभव और आज की इस वीडियो में मैं आपको एक्सप्लेन करने वाला हूं हमारे क्लास 11th के physical education बुक के unit number six test measurement and evaluation को। तो दोस्तों ये जो वीडियो है ये according to the new syllabus है 2022 टू 23। तो इस वीडियो को दोस्तों एंड तक देखिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। तो सबसे पहले दोस्तों हम देख लेते हैं इस यूनिट के कंटेंट को, मतलब दोस्तों हमें इस चैप्टर में कौन-कौन से टॉपिक्स को कवर करना है। सबसे पहला टॉपिक है दोस्तों हमारा concept of test measurement and evaluation in physical education and sports. Second topic है दोस्तों हमारा classification of test in physical education and sports. और लास्ट टॉपिक है दोस्तों हमारा test administration guidelines in physical education and sports. तो चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले टॉपिक से, जो कि है दोस्तों हमारा concept of test measurement and evaluation in physical education and sports. तो दोस्तों सबसे पहले बात आती है कि टेस्ट क्या होता है। तो दोस्तों टेस्ट एक वो साइंटिफिक टूल है जिसकी हेल्प से हम किसी भी इंडिविजुअल या फिर किसी भी पर्सन के इंटरनल डाटा को पता कर सकते हैं, मतलब अंदर के डाटा को पता कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल मान लीजिए कि किसी का हाफ ईयरली एग्जाम होता है physical education का, हमने उसको पेपर दिया, तो जो पेपर है उसमें कुछ क्वेश्चंस हैं, उसकी हेल्प से ही हम किसी भी इंडिविजुअल के इंटरनल डाटा को पता कर रहे हैं कि उसको physical education कितने अच्छे से आता है। तो मीन्स वो जो पेपर है वो हमारा टूल है और उसको ही हम टेस्ट कहते हैं। सेकेंड है दोस्तों हमारा मेजरमेंट। तो दोस्तों मेजरमेंट का मतलब होता है measurement is a valuable score that we get after conducting any test. मतलब दोस्तों मेजरमेंट एक वैल्यूएबल स्कोर होता है जो कि हमें कोई भी टेस्ट कंडक्ट कराने के बाद मिलता है। और दोस्तों हम मेजरमेंट को रॉ डाटा भी बोलते हैं। फॉर एग्जांपल जो आपके स्कूल्स में एग्जाम होते हैं, आप लोग एग्जाम दे देते हैं, उसके बाद दोस्तों जो आपके टीचर्स होते हैं वो कॉपी चेक करते हैं और दोस्तों कॉपी चेक करने के बाद आपके टीचर्स आपके कॉपी पे स्कोर देते हैं। तो वो जो स्कोर है वही मेजरमेंट होता है। मीन्स आपका टेस्ट कंडक्ट कराया क्वेश्चन पेपर से, उसके बाद जब टीचर ने कॉपी चेक की और जो आपको स्कोर दिया, that valuable score is known as measurement. Next है दोस्तों हमारा Evaluation. Evaluation का मतलब होता है कैटेगराइजेशन करना किसी भी पर्सन को उसके वैल्यूएबल स्कोर पे। फॉर एग्जांपल मान लीजिए ये तीन बच्चे हैं, एक का नाम है एक्स, दूसरे का नाम है वाई और तीसरे का नाम है जेड। इन तीनों का physical education का एग्जाम हुआ था। जो दोस्तों एक्स नाम का जो बच्चा है उसके 100 में से 60 नंबर आए थे physical education में। जो वाई नाम का बच्चा है उसके 100 में से 80 नंबर आए थे और जो जेड नाम का बच्चा है उसके 100 में से 99 मार्क्स आए थे। तो दोस्तों अब हम क्या करेंगे, अब हम इनका Evaluation टेबल बनाएंगे। Evaluation टेबल में हमने तीन कैटेगरी बना ली है, एक्सीलेंट, गुड और पुअर। एक्सीलेंट पे दोस्तों हम उन बच्चों को रखेंगे जिन्होंने 95 से 100 मार्क्स तक लाए थे। गुड वाली कैटेगरी में हम उन बच्चों को रखेंगे जिनके मार्क्स 80 से 90 के बीच में है।
और पुअर कैटेगरी में हम उन बच्चों को रखेंगे जिनके मार्क्स 40 से 60 के बीच में है। तो ये दोस्तों तीन बच्चे थे, इनके ये मार्क्स हो गए जो कि आपको ऊपर दिख रहे होंगे। तो एक्सीलेंट की कैटेगरी में जेड नाम का बच्चा आएगा जिसके 100 में से 99 मार्क्स आए हैं। गुड की कैटेगरी में वाई नाम का बच्चा आएगा जिसके 100 में से 80 मार्क्स आए हैं और पुअर की कैटेगरी में एक्स नाम का बच्चा आएगा जिसके 100 में से 60 मार्क्स आए हैं। और ये जो प्रोसेस पूरी हुई इसी को दोस्तों हम Evaluation कहते हैं। I hope दोस्तों आपको Evaluation का मीनिंग, मेजरमेंट का मीनिंग और टेस्ट का मीनिंग समझ में आ गया होगा। अब हम देख लेते हैं importance of test, measurement and evaluation. सबसे पहला पॉइंट है दोस्तों हमारा क्लासिफिकेशन ऑफ स्पोर्ट्स पर्सन। तो दोस्तों जब कोई भी कोच कुछ कुछ प्लेयर्स के टेस्ट लेते हैं, जैसे मान लीजिए क्रिकेट का एक टेस्ट होता है यो-यो टेस्ट, जिससे हम प्लेयर्स के फिटनेस लेवल के बारे में जान पाते हैं कि ये प्लेयर कितना फिट है कितना नहीं है क्रिकेट खेलने के लिए। तो जैसे मान लीजिए वहाँ के कोच जो होंगे दोस्तों वो कुछ प्लेयर्स के यो-यो टेस्ट ले रहे होंगे। तो इस टेस्ट में दोस्तों कुछ पर्सन अच्छा परफॉर्म करेंगे, कुछ पर्सन थोड़ा सा बेकार परफॉर्म करेंगे। तो इसके कारण दोस्तों होगा ये कि जो पर्सन अच्छा परफॉर्म करेंगे टीम में उनको जगह मिल जाएगी क्रिकेट खेलने के लिए। तो यही होता है दोस्तों classification of sports person. Second point है दोस्तों हमारा सिलेक्शन ऑफ स्पोर्ट्स पर्सन। जैसे मान लीजिए क्रिकेट में ही प्लेयर्स को सिलेक्ट करने के लिए यो-यो टेस्ट हो रहा है और उसमें ये देखा जा रहा है कि प्लेयर कितना ज़्यादा फिट है। तो दोस्तों जो प्लेयर फिट होगा उसको सिलेक्ट कर लिया जाएगा, जो प्लेयर थोड़ा सा अनफिट होगा उसको रेस्ट दे दिया जाएगा, उसको बोला जाएगा और आप थोड़ा सा प्रैक्टिस कीजिए, नेक्स्ट टाइम आपको जगह मिलेगी। तो इससे दोस्तों हम स्पोर्ट्स पर्सन की भी सिलेक्शन कर सकते हैं अच्छे से। थर्ड पॉइंट है दोस्तों हमारा to achieve goals and objectives specifically. जैसे मान लीजिए दोस्तों कि कुछ प्लेयर्स होंगे, कुछ स्टूडेंट्स होंगे, उनके भी दोस्तों अपने अपने गोल्स होंगे। स्टूडेंट का गोल यही होगा कि वो ज़्यादा से ज़्यादा अच्छे मार्क्स लाए। स्पोर्ट्स पर्सन का गोल यही होगा दोस्तों कि वो जो भी स्पोर्ट्स खेलता है उसमें वो अच्छा परफॉर्म करे। रेगुलर टेस्ट से, मेजरमेंट से एंड Evaluation से उनके गोल्स और ऑब्जेक्टिव्स भी अचीव होते हैं। फोर्थ पॉइंट है दोस्तों हमारा टू प्रेडिक्ट परफॉर्मेंस। तो दोस्तों अगर कोई भी पर्सन रेगुलरली टेस्ट देता रहता है तो इससे दोस्तों उनकी परफॉर्मेंस को भी प्रिडिक्ट किया जा सकता है कि नेक्स्ट टाइम वो किस तरीके से परफॉर्म कर सकते हैं।
फिफ्थ पॉइंट है दोस्तों हमारा to compare and evaluate training methods.
तो दोस्तों इसका मतलब ये है कि अब जैसे मान लीजिए कुछ प्लेयर्स हैं, उनके टेस्ट हो गए, तो दोस्तों इस बार जो उनके टेस्ट हुए और पिछली बार जो उनका टेस्ट हुआ था, इन दोनों के उस प्लेयर्स के परफॉर्मेंस को देखा जाएगा, इवेल्युएट किया जाएगा और ये चीज़ देखी जाएगी उसमें कि उस प्लेयर्स का थोड़ा सा भी डेवलपमेंट हुआ कि नहीं हुआ, ग्रोथ हुआ कि नहीं हुआ। तो इस चीज़ में भी टेस्ट हमारी हेल्प करता है, मेजरमेंट भी हेल्प करता है एंड Evaluation भी हेल्प करता है। और लास्ट पॉइंट है दोस्तों हमारा the motivation of sports person. जैसे मान लीजिए कोई स्टूडेंट है, उसके physical education में पिछली बार 25 में से 15 नंबर आए थे और इस बार दोस्तों जब उसने एग्जाम दिया physical education का तो उसके 25 में से 23 मार्क्स आए। तो इससे क्या होता है दोस्तों, तो इससे दोस्तों उस स्टूडेंट का मोटिवेशन लेवल हल्का सा इंक्रीज होता है और वो फिर नेक्स्ट टाइम भी ऐसा ही स्कोर मेंटेन करने के लिए ट्राई करता है। तो यही सब दोस्तों कुछ पॉइंट्स थे जो कि हमें ये बताते हैं कि test measurement and evaluation का क्या इंपॉर्टेंस है। सेकंड टॉपिक है दोस्तों हमारा classification of test in physical education and sports.
तो दोस्तों जनरली टेस्ट को सेवन पार्ट्स में डिवाइड किया जाता है physical education के फील्ड में। सबसे पहला है दोस्तों हमारा मोटर एबिलिटी टेस्ट, सेकंड है दोस्तों हमारा फिजिकल फिटनेस टेस्ट, थर्ड है दोस्तों हमारा एंथ्रोपोमेट्रिक टेस्ट, फोर्थ है दोस्तों हमारा कार्डियोवैस्कुलर टेस्ट, फिफ्थ है दोस्तों हमारा अचीवमेंट टेस्ट, सिक्स्थ है दोस्तों हमारा क्वेश्चनेयर्स एंड इंटरव्यू और लास्ट है दोस्तों हमारा मेडिकल टेस्ट। तो चलिए दोस्तों हम एक एक करके इनको डिटेल में समझते हैं। सबसे पहला है दोस्तों हमारा मोटर एबिलिटी टेस्ट। तो दोस्तों जितने भी कोचेस होते हैं उनके पास दोस्तों सबसे बड़ा चैलेंज यही होता है कि उनके पास जितने भी एथलीट्स होते हैं, जितने भी उनके स्टूडेंट्स होते हैं, जो कि उनसे कुछ ना कुछ सीखने आए हुए होते हैं, उनके यूनिक पॉइंट को निकालना कि हर एक इंडिविजुअल में उसकी क्या क्या यूनिकनेस है, क्या उसकी क्वालिटी है, इस चीज़ को निकालना कोचेस के लिए काफ़ी ज़्यादा एक चैलेंजिंग टास्क होता है। क्योंकि दोस्तों हर एक इंडिविजुअल एक दूसरे से अलग अलग होते हैं, उनमें कुछ ना कुछ यूनिकनेस होती है और यूनिकनेस होती है हाइट के बेसिस में, बॉडी टाइप में, मसल फाइबर कंपोजिशन में, मोटिवेशनल लेवल में, लर्निंग स्टाइल में, और यही सब फैक्टर्स हर एक इंडिविजुअल को एक दूसरे से अलग बनाते हैं। तो दोस्तों अगर एथलीट्स में इतनी ज़्यादा यूनिकनेस होती है तो इसके लिए जो कोचेस होते हैं वो सब के लिए सेम स्ट्रेटजी नहीं बना सकते हैं। तो इसीलिए दोस्तों वो सबके लिए अलग-अलग स्ट्रेटजी बनाते हैं। और अगर दोस्तों किसी भी पर्सन के मोटर एबिलिटीज़ को अगर निकालना है तो दोस्तों कोचेस उनके पोटेंशियल को भी देखते हैं कि हर एक एथलीट में कितनी पोटेंशियल है कोई भी स्पोर्ट्स, कोई भी टास्क परफॉर्म करने के लिए। इसका मतलब है दोस्तों कि जो कोचेस है वो हर एक एथलीट के स्पोर्ट्स स्किल्स को एनालाइज कर सकते हैं उनके मोटर एबिलिटीज़ को आइडेंटिफाई करने के बाद। तो हमारे पास दोस्तों कुछ मोटर एबिलिटी टेस्ट हैं, जैसे कि Crawford small parts dexterity test, Purdue pegboard test, Stromberg dexterity test, arm motor ability test, ये सारे। सेकंड पॉइंट है दोस्तों हमारा फिजिकल फिटनेस टेस्ट। तो दोस्तों फिजिकल फिटनेस टेस्ट की हेल्प से हम हर एक एथलीट के बॉडी कंपोजिशन को, कार्डियो रेस्पिरेटरी एंड्योरेंस को, मस्कुलर फिटनेस को और उनकी फ्लेक्सिबिलिटी को मेजर कर पाते हैं। हमारे पास कई सारे टेस्ट हैं जिससे हम फिजिकल फिटनेस को मेजर कर सकते हैं हर एक एथलीट के। For example Rogers physical fitness test, Indiana motor fitness test, M S W A physical performance test, AFAR and youth fitness test. और दोस्तों गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने भी कई सारे फिजिकल टेस्ट को इंट्रोड्यूस किया है दो डिफरेंट एज ग्रुप्स के लिए। पहला एज ग्रुप है फाइव टू एट ईयर्स तक के बच्चे के लिए और दूसरा ग्रुप है नाइन टू एटीन ईयर्स तक के बच्चों के लिए। फाइव टू एट ईयर्स तक के बच्चों के लिए उन्होंने कुछ टेस्ट इंट्रोड्यूस किए हैं, जैसे कि बॉडी कंपोजिशन टेस्ट जिसको बी एम आई कहते हैं, कोऑर्डिनेशन टेस्ट जिसे प्लेट टैपिंग टेस्ट कहते हैं, बैलेंस टेस्ट जिसको दोस्तों हम फ्लेमिंगो बैलेंस टेस्ट कहते हैं। और नाइन टू एटीन ईयर्स तक के बच्चों के लिए भी उन्होंने कुछ टेस्ट को इंट्रोड्यूस किया है, जैसे कि body composition test, B M I same to same है, Second muscular endurance test. Muscular endurance test में भी दो अलग अलग पार्ट्स आते हैं। सबसे पहला पार्ट है एब्डोमिनल या फिर कोर स्ट्रेंथ, जिसके अंदर आता है पार्शियल कर्ल अप। सेकंड पार्ट है मस्कुलर इंड्योरेंस टेस्ट का, जिसके अंदर दो अलग अलग टेस्ट आते हैं। पहला पुशअप्स फॉर बॉयज़ और सेकंड है modified pushups for girls. Third है फ्लेक्सिबिलिटी टेस्ट, जिसके अंदर आता है sit and reach test. Fourth है कार्डियोवैस्कुलर इंड्योरेंस टेस्ट, जिसके अंदर आता है 600 मीटर रन या वॉक। और लास्ट है स्पीड टेस्ट, जिसके अंदर आता है 50 मीटर डैश। नेक्स्ट है दोस्तों हमारा एंथ्रोपोमेट्रिक टेस्ट। तो दोस्तों एंथ्रोपोमेट्रिक टेस्ट के अंदर किसी भी एथलीट के हाइट को, उनके बोन्स के लेंथ को, चेस्ट को, बॉडी साइज को, बॉडी के स्ट्रक्चर को, उनके बॉडी के वेट को, उनके मसल्स के डेवलपमेंट को, बॉडी कंपोजिशन को, उनके लंग्स के स्ट्रेंथ को, उनके स्टैंडिंग पोस्चर को, उनके सिटिंग पोस्चर को, उनके वॉकिंग पोस्चर को, उनके एंगल्स ऑफ अचीव्स को मेजर किया जाता है। और ये सभी चीज़ों को मेजर इसलिए किया जाता है क्योंकि दोस्तों ये हर एक इंडिविजुअल को स्पोर्ट्स और गेम्स में अच्छे से अच्छा परफॉर्मेंस देने के लिए हेल्प करते हैं। और बिना एंथ्रोपोमेट्रिक मेजरमेंट के ये काफ़ी ज़्यादा डिफ़िकल्ट होता है किसी भी स्टूडेंट को क्लासीफाई करने के लिए। और दोस्तों जो एथलीट स्पोर्ट्स और गेम्स में बहुत अच्छा परफॉर्म करते हैं तो ऐसा क्या फैक्टर है उनके पीछे जिसके कारण वो इतना अच्छा परफॉर्मेंस दे पाते हैं? तो ये चीज़ दोस्तों एंथ्रोपोमेट्रिक टेस्ट के द्वारा ही पता चलती है कि उस एथलीट में, उस स्पोर्ट्स पर्सन में ऐसा क्या खास है। ये चीज़ दोस्तों हमें एंथ्रोपोमेट्रिक टेस्ट के द्वारा ही पता चलती है। फॉर एग्जाम्पल जो हमारे लिम्स का लेंथ होता है, ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट फैक्टर है, काफ़ी ज़्यादा एक सिग्निफिकेंट फैक्टर है स्प्रिंटिंग में। नेक्स्ट है दोस्तों हमारा कार्डियोवैस्कुलर टेस्ट। दोस्तों कार्डियोवैस्कुलर टेस्ट की हेल्प से हम मेजर कर पाते हैं किसी भी पर्सन के रिदमिक परफॉर्मेंस को, उनके डायनामिक एक्टिविटी को मॉडरेट या फिर हाई इंटेंसिटी पर for extended periods of time. Cardiovascular test की हेल्प से हम मेजर करते हैं कार्डियोवैस्कुलर फिटनेस को किसी भी एथलीट के। कार्डियोवैस्कुलर टेस्ट से दोस्तों हमें पता चलता है कि किसी भी एथलीट के हार्ट की उसकी क्या कैपेसिटी है, लंग्स की क्या कैपेसिटी है, उसके ऑर्गन्स की क्या कैपेसिटी है, ऑक्सीजन लेवल क्या है उस एथलीट का वर्कआउट के समय पर। तो दोस्तों कार्डियोवैस्कुलर फिटनेस किसी भी पर्सन की मेजर की जा सकती है कुछ टेस्ट को परफॉर्म करके। वो टेस्ट कौन कौन से हैं मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहला है the three minute step test, second है the rock pot test, third है V O two max test, fourth है ट्वेल्व मिनट रन टेस्ट, फिफ्थ है ट्वेल्व मिनट स्विम टेस्ट और सिक्स्थ है हार्वर्ड स्टेप टेस्ट। नेक्स्ट है दोस्तों हमारा अचीवमेंट टेस्ट। तो दोस्तों किसी भी एथलीट में कौन कौन से स्पोर्ट्स और गेम्स के क्या क्या स्किल्स हैं, इस चीज़ को मेजर करने के लिए अचीवमेंट टेस्ट को करवाया जाता है। और ये जो टेस्ट है दोस्तों ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है physical education एंड स्पोर्ट्स के फील्ड में, क्योंकि दोस्तों ये जो टेस्ट है ये हेल्प करते हैं हर एक एथलीट को अपने गेम और स्पोर्ट्स में सक्सीड होने के लिए, अच्छा परफॉर्मेंस देने के लिए। जैसे कि दोस्तों अगर किसी भी एथलीट को कोई पर्टिकुलर स्किल को अगर अचीव करना है तो उसके लिए दोस्तों कुछ टेस्ट को परफॉर्म कराया जाता है। फॉर एग्जाम्पल जैसे कि दोस्तों बास्केट में दो अलग अलग टेस्ट होते हैं स्किल्स को मेजर करने के लिए।
Johnson's basket test for boys, Lillich basketball test for girls. Next है दोस्तों हमारा क्वेश्चनेयर्स एंड इंटरव्यू। तो दोस्तों क्वेश्चनेयर्स और इंटरव्यू में किसी भी इंडिविजुअल के बारे में जानने के लिए, उनसे इंफॉर्मेशन लेने के लिए इस टेस्ट को कराया जाता है। इस टेस्ट में किसी भी इंडिविजुअल के बिहेवियर, बिलीफ, एटीट्यूड और इंटरेस्ट को मेज़र किया जाता है।
क्वेश्चनेयर्स में रिटन फॉर्मेट में हर एक कैंडिडेट से इंफॉर्मेशन को कलेक्ट किया जाता है और इंटरव्यू में ओरल फॉर्मेट में हर एक कैंडिडेट से इंफॉर्मेशन को बातचीत के द्वारा, फॉर्मल कम्युनिकेशन के द्वारा कलेक्ट किया जाता है इंफॉर्मेशन को कैंडिडेट से।
और लास्ट दोस्तों हमारा मेडिकल टेस्ट। तो दोस्तों मेडिकल टेस्ट का मतलब है कि किसी भी स्टूडेंट, एथलीट या स्पोर्ट्स पर्सन के बॉडी हेल्थ को जानने के लिए इस टेस्ट को कराया जाता है कि वो जो पर्सन है, वो जो एथलीट है, वो इंटरनली एक्सटर्नली कितना ज़्यादा फिट है। लास्ट टॉपिक है दोस्तों हमारा test administration guidelines in physical education and sports. तो दोस्तों अगर हमें टेस्ट के एडमिनिस्ट्रेशन को अच्छे से कंडक्ट करना है तो उसके लिए दोस्तों हमें कुछ गाइडलाइंस दी हुई है और ये जो गाइडलाइंस है ये थ्री पार्ट्स में डिवाइडेड है, एडवांस प्रिपरेशन, ड्यूरिंग टेस्टिंग और आफ्टर टेस्टिंग। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं एडवांस प्रिपरेशन को। तो इसमें सबसे पहला पॉइंट है selection of the appropriate test. तो दोस्तों अप्रोप्रिएट टेस्ट का सिलेक्शन डिपेंड करता है कोचेस और टीचर्स पे कि उन्हें दोस्तों एथलीट, स्पोर्ट्स पर्सन, स्टूडेंट की किस टाइप की इंफॉर्मेशन को चाहिए। सेकंड पॉइंट है दोस्तों हमारा नॉलेज ऑफ द टेस्ट. इसका मतलब है दोस्तों कि अगर हमें प्रॉपर तरीके से टेस्ट एडमिनिस्ट्रेशन कराना है तो इसके लिए दोस्तों जो हमारे physical education टीचर होंगे, जो कोच होंगे, उनके पास दोस्तों टेस्ट की अच्छी खासी नॉलेज भी होनी चाहिए ताकि दोस्तों वो टेस्ट को अच्छे से कंडक्ट करा सकें। थर्ड पॉइंट है दोस्तों हमारा इक्विपमेंट एंड फैसिलिटीज़। इसका मतलब है दोस्तों कि अगर हमें किसी भी टेस्ट को कराना है तो इसके लिए दोस्तों हमें कुछ कुछ इक्विपमेंट, कोर्ट्स, कोर्ट्स का मतलब है दोस्तों कि जिस जगह पर टेस्ट को कंडक्ट कराया जाएगा, ground, special markings, proper space, ये सारी चीज़ों की ज़रूरत होती है किसी भी टेस्ट को कराने के लिए। और अगर दोस्तों वहाँ पर प्रॉपर स्पेस है, इक्विपमेंट है और जितने भी रिक्वायर्ड मटेरियल्स है उस टेस्ट को कराने के लिए, तो वो जो टेस्ट है दोस्तों वो स्मूथली कंडक्ट हो सकता है। नेक्स्ट है दोस्तों हमारा प्रिपरेशन ऑफ स्कोर कार्ड्स। तो दोस्तों स्कोर्स को रिकॉर्ड करने के कई सारे मेथड्स होते हैं, कई अलग-अलग तरीके के स्कोर कार्ड्स होते हैं, जैसे कि दोस्तों स्कोरिंग फॉर्म्स या cards, class roll sheet, squad cards, individual के स्कोर कार्ड्स। नेक्स्ट है दोस्तों हमारा preparation of the testing area. इसका मतलब है दोस्तों कि अगर किसी भी टेस्ट इंस्ट्रक्शंस को स्पेशल अरेंजमेंट चाहिए टेस्टिंग एरिया के लिए, तो इसके लिए दोस्तों कुछ रिक्वायर्ड पैटर्न्स हैं जिसको हमें प्रॉपरली फॉलो करने चाहिए। नेक्स्ट है दोस्तों हमारा selection of the administration process. इसका मतलब है दोस्तों कि अगर हमें किसी भी टेस्ट को कराना है तो उसके लिए दोस्तों हमें टीचर चाहिए, कोचेस चाहिए जो कि दोस्तों उस टेस्ट को अच्छे से कंडक्ट करा सकें, और उनके पास दोस्तों अच्छी खासी नॉलेज भी होनी चाहिए कि उन्हें कौन से टेस्ट को कब कंडक्ट कराना है। नेक्स्ट है दोस्तों हमारा ओरिएंटेशन ऑफ स्टूडेंट्स।
इसका मतलब है दोस्तों कि अगर हमें सेटिस्फैक्ट्री रिजल्ट चाहिए किसी भी टेस्ट को कंडक्ट कराने के बाद, तो वहाँ पर दोस्तों स्टूडेंट के पास भी नॉलेज होनी चाहिए उस टेस्ट की कि उस टेस्ट को एक्चुअली में कैसे किया जाता है, उस टेस्ट को कराने का पर्पज़ क्या है, उस टेस्ट को क्यों कंडक्ट कराया जा रहा है। और लास्ट है दोस्तों हमारा training of student leaders and scorers. तो दोस्तों अगर हमें किसी भी टेस्ट को अच्छे से कंडक्ट कराना है तो वहाँ पर दोस्तों हाईली क्वालिफाइड पर्सन की भी अवेलेबिलिटी होनी चाहिए, एक्सपीरियंस्ड टीचर्स कोचेस भी वहाँ पर होने चाहिए जो कि हेल्प करें हर एक एथलीट को कि किस तरीके से किसी भी टेस्ट को परफॉर्म किया जाता है। वहाँ पर कुछ इक्विपमेंट की भी रिक्वायरमेंट होगी, जैसे कि स्टॉप वॉचेस, डायनामोमीटर, तो वो चीज़ भी वहाँ पर अवेलेबल होने चाहिए। और इन्हीं सभी चीज़ों की हेल्प से कोई भी टेस्ट अच्छे से कंडक्ट किया जा सकता है। अब हम देख लेते हैं ड्यूरिंग टेस्टिंग, मतलब अब अभी टेस्ट किया जा रहा है उस बीच में हमें किन किन पॉइंट्स का ध्यान रखना चाहिए। सबसे पहला है लास्ट मिनट चेक। इसका मतलब है दोस्तों कि जो टीचर्स हैं, जो कोचेस हैं, जो एथलीट हैं, इन सभी को दोस्तों टाइम पर ग्राउंड में या कोर्ट में पहुंच जाना है। सारी फैसिलिटीज़ वहां पर अवेलेबल होनी चाहिए ताकि जिससे दोस्तों जो टेस्ट है जो भी कंडक्ट कराया जाएगा वो ईजिली कंडक्ट हो सके। सेकेंड पॉइंट है दोस्तों हमारा डेमोन्स्ट्रेशन। इसका मतलब है दोस्तों कि अगर हमें किसी भी टेस्ट को ईजिली परफॉर्म करवाना है तो इसके लिए दोस्तों जो कोचेस होंगे, जो टीचर्स होंगे, उन्हें दोस्तों एक डेमो भी करके दिखाना चाहिए किसी भी टेस्ट का जो कि वो कंडक्ट कराने वाले हैं स्टूडेंट से या फिर एथलीट से, ताकि जिससे दोस्तों जो स्टूडेंट है जब वो दोस्तों उस टेस्ट को परफॉर्म करें तो वो ईजिली परफॉर्म कर पाएँ। और थर्ड है दोस्तों हमारा वार्म अप एंड प्रैक्टिस। तो दोस्तों ये तो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, क्योंकि दोस्तों अगर हमें किसी भी टेस्ट को अच्छे से परफॉर्म करना है तो उससे पहले दोस्तों हमें प्रॉपर वार्म अप और प्रैक्टिस भी उस टेस्ट की कर लेनी चाहिए। क्योंकि अगर दोस्तों अगर हमने प्रॉपर वार्म अप नहीं करा, प्रैक्टिस नहीं करी, तो इससे दोस्तों जब हम डायरेक्टली उस टेस्ट को परफॉर्म करने जाएंगे तो वहाँ पर दोस्तों इंजरी होने के चांसेस हैं। फोर्थ पॉइंट है दोस्तों हमारा मोटिवेशन। इसका मतलब है दोस्तों कि कोचेस को और टीचर्स को किसी भी टेस्ट को कंडक्ट कराने से पहले स्टूडेंट्स को, एथलीट को मोटिवेट भी करना चाहिए ताकि दोस्तों वो स्टूडेंट्स अपना बेस्ट परफॉर्मेंस दे सकें। और लास्ट है दोस्तों हमारा सेफ्टी मेजर्स। तो दोस्तों सेफ्टी मेजर्स का मतलब है कि जो भी स्टूडेंट जो भी टेस्ट को परफॉर्म कर रहे हैं उन्हें उनके जो रिक्वायर्ड इक्विपमेंट्स हैं, मतलब दोस्तों उस टेस्ट को कंडक्ट करने के लिए जो भी इक्विपमेंट की रिक्वायरमेंट है उसको ज़रूर ले लेना चाहिए ताकि जिससे इंजरीज के चांसेस कम हो। और लास्ट है दोस्तों हमारा आफ्टर टेस्टिंग, मतलब दोस्तों अब टेस्ट सब खत्म हो चुका है, अब हमें किन किन पॉइंट्स का ध्यान रखना चाहिए। तो सबसे पहला दोस्तों हमारा कलेक्शन ऑफ स्कोर कार्ड्स। इसका मतलब दोस्तों कि जितने भी स्टूडेंट्स ने उस टेस्ट में पार्टिसिपेट किया उनके क्या स्कोर्स रहे उस चीज़ को कलेक्ट कर लेना चाहिए। सेकंड पॉइंट है दोस्तों हमारा कन्वर्जन ऑफ रॉ स्कोर्स।
तो दोस्तों टेस्ट तो हो गया हर एक स्टूडेंट का, हर एक एथलीट का, अब उनका क्या रॉ स्कोर बनता है, मतलब अब हमें उनका मेजरमेंट करना है। हमने मेजरमेंट समझ लिया था स्टार्टिंग में, तो ये चीज़ इस पॉइंट में होगी। मतलब दोस्तों टेस्ट कंडक्ट हो गया उन स्टूडेंट्स का, अब उनको क्या-क्या स्कोर्स मिलता है, उनके क्या-क्या रॉ स्कोर्स बनते हैं। अब ये चीज़ कौन करेंगे, तो ये चीज़ टीचर या फिर उनके कोच ही करेंगे। और लास्ट पॉइंट है दोस्तों हमारा comparing test result with norms. इसका मतलब है दोस्तों कि कंपेयर करना कि आपके लास्ट टेस्ट में क्या स्कोर था रॉ स्कोर, और दोस्तों इस बार जो आपका टेस्ट हुआ है उसमें आपका क्या रॉ स्कोर रहा है, क्या आपका रॉ स्कोर बढ़ा है, अगर बढ़ा है तो इससे आपको मोटिवेशन मिलेगा, और अगर घटा है तो दोस्तों ये एक साइन है जो कि आपको ये बताता है कि आपको इम्प्रूवमेंट कर लेनी चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा मेहनत करनी चाहिए इस टेस्ट में अपना बेस्ट परफॉर्मेंस देने के लिए। तो यहाँ पर दोस्तों ये जो हमारा यूनिट है, unit number 6 test measurement and evaluation, ये दोस्तों यहाँ पर ख़त्म होता है।
अगर दोस्तों ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, इस वीडियो को शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, और दोस्तों अगर आप ऐसी ही वीडियोस को देखते रहना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तब तक के लिए दोस्तों all the best, stay tuned with.